नमस्कार, evening news में आपका स्वागत है। आइए दिन भर के मुख्य खबर पर नजर डालते हैं। घर बैठे मंगा सकेंगे मां छिन्नमस्तिका का प्रसाद। देश के प्रमुख धार्मिक स्थलों जैसे तिरुमाला मंदिर, हनुमानगढ़ी, अयोध्या व बाबा बैद्यनाथ मंदिर के बाद अब रजरप्पा के मां छिन्नमस्तिका मंदिर का प्रसाद भी आप घर बैठे मंगा सकते हैं। बता दें, डाक विभाग द्वारा मां छिन्नमस्तिका प्रसादम योजना की शुरुआत कर दी गई है। इसके लिए उप डाकपाल गोला के पदनाम पर दो सौ इक्यावन रुपया और पाँच सौ एक रुपया का मनी ऑर्डर भेजकर प्रसाद मंगा सकते हैं। बता दें, डाक विभाग ने बुधवार से मां छिन्नमस्तिका प्रसादम योजना की शुरुआत की है। तीसरी लहर को लेकर रांची के अस्पतालों में नर्स की होगी प्रतिनियुक्ति। कोरोना की तीसरी लहर की आशंका को देखते हुए जिला प्रशासन तैयारी में जुट गया है। बता दें, इसको लेकर बुधवार को डीसी छवि रंजन ने जिला स्तरीय कोविड नाइन्टीन टास्क फोर्स की बैठक वर्चुअल मोड से की। बता दें, वर्चुअल बैठक में डीसी ने सभी सरकारी अस्पतालों में बेहतर चिकित्सा व्यवस्था के लिए आवश्यक मैन पावर को लेकर कार्मिक कोषांग को निर्देश दिया कि एक सप्ताह में अस्पतालों में डॉक्टर, नर्स, पैरामेडिकल स्टाफ आदि की प्रतिनियुक्ति की पूरी तैयारी कर ले। रांची में अब इस्तेमाल हो चुके खाने के तेल से चलेगी गाड़ियां। रांची में अब खाने के तेल से गाड़ियां चलेगी। जी हां, फूड सेफ्टी डिपार्टमेंट की ओर से इसके लिए तैयारी शुरू कर दी गई है। बता दें, पहले चरण में विभाग की ओर से रांची में एक सर्वे किया जा रहा है, जिसमें शहर के प्रतिदिन कितना लीटर खाद्य तेल वेस्ट के रूप में निकलता है, इसकी जानकारी इकट्ठा की जा रही है। इसके बाद इस तेल को प्रोसेसिंग के माध्यम से बायोडीजल में बदला जाएगा और फिर इसका उपयोग ईंधन के रूप में हो सकेगा। बता दें, इससे दोहरा फायदा होगा। पहला, रेहड़ी वाले वेस्ट खाद्य तेल को बेच लेंगे, वहीं इससे पहला लोगों का स्वास्थ्य ठीक रहेगा व दूसरा इसका इस्तेमाल बायोडीजल के रूप में हो जाएगा। राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग ने झारखंड के तीन नए मेडिकल कॉलेजों में नामांकन पर रोक लगाई। राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग ने झारखंड के पलामू, दुमका और हजारीबाग में तीन नए स्थापित संस्थानों में एमबीबीएस सीटों पर दाखिला पर रोक लगाने का फैसला किया है। बता दें, एनएमसी ने दुमका, हजारीबाग और पलामू मेडिकल कॉलेज में नियोजन के अनुसार संसाधन उपलब्ध नहीं रहने पर नामांकन पर रोक लगा दी है। नामांकन पर रोक लगाने से राज्य के मेधावी विद्यार्थी अच्छे अंक प्राप्त कर भी सीट पाने से वंचित रह जाएंगे।
एम्स देवघर पहुंचे झारखंड के राज्यपाल। झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस गुरुवार को देवघर पहुंचे। बता दें हवाई अड्डा से वे सीधे देवीपुर स्थित एम्स परिसर पहुंचे। यहां पर उन्होंने ओपीडी का जायजा लिया। इसके बाद टाइप टू के थर्ड ब्लॉक का उद्घाटन किया। बता दें यह स्टाफ क्वार्टर है। यहां से पीटीआई के लिए प्रस्थान कर गए। पीटीआई में एम्स के शैक्षणिक विभाग के आयोजित वार्षिकोत्सव में भाग लेंगे। बता दें एमबीबीएस की पढ़ाई कर रहे स्टूडेंट को संबोधित करेंगे। जामताड़ा से होमगार्ड घूस लेते गिरफ्तार। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो दुमका की टीम ने जामताड़ा से होमगार्ड ऑफिस के मुंशी मनोज कुमार पांडे को तीन हजार रुपये घूस लेते गिरफ्तार किया है। बता दें होमगार्ड जवान आमिर खान को ड्यूटी देने के एवज में रुपए की मांग की गई थी। वर्ष 2021 में दुमका एसीबी की यह दूसरी कार्रवाई है। बताया गया कि जामताड़ा के बागडेहरी निवासी आमिर खान होमगार्ड के जवान हैं। आमिर ने दुमका एसीबी में दिए आवेदन में कहा है कि जब ड्यूटी लेने होमगार्ड ऑफिस जामताड़ा गए तो वहां होमगार्ड ऑफिस के मुंशी मनोज कुमार पांडे ने कमान देने के एवज में तीन हजार रुपये बतौर घूस देने की मांग की। इंडेन का composite gas cylinder launch. Indane का कंपोजिट गैस सिलेंडर लॉन्च हो गया है। बता दें यह blow moulded high density polyethylene material से बना है। आग लगने पर यह ब्लास्ट नहीं करेगा। इस गैस सिलेंडर का कुल वजन 15 किलो 900 ग्राम है। इसमें 10 किलो गैस शामिल है। आसानी से इसे कहीं भी उठाकर रख सकते हैं। बता दें इसकी कीमत छः सौ चौवालीस रुपया है। सिलेंडर की डिजाइन आकर्षक है। पुराने ग्राहक 14 किलो 200 वाले सिलेंडर को बदलकर कंपोजिट सिलेंडर भी ले सकते हैं। मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी में बने निम्न दबाव के कारण पूरे झारखंड में दो दिनों से लगातार हो रही बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। बता दें मौसम वैज्ञानिक के अनुसार गुरुवार से मौसम साफ होने की उम्मीद है। राज्य के अधिकतर इलाकों में मौसम साफ रहेगा। एक दो जगहों पर वज्रपात के साथ हल्की बारिश होने का अनुमान है। वहीं कहीं कहीं हल्के बादल भी छाए रहेंगे। केंद्रीय मौसम विभाग के वरीय वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि गुरुवार से राज्य के अधिकतर इलाकों में मौसम साफ होने लगेगा। एक दो जगहों पर वज्रपात के साथ हल्की बारिश होने का अनुमान है। छठी और सातवीं क्लास अगले सप्ताह से शुरू। राज्य में 18 माह बाद कक्षा छठी व सातवीं के बच्चे व पाँच माह बाद कक्षा आठवीं के बच्चों की ऑफलाइन पढ़ाई होगी। बता दें राज्य सरकार से अनुमति मिलने के बाद स्कूल खोलने की तैयारी शुरू कर दी गई है। बता दें राज्य सरकार से अनुमति मिलने के बाद स्कूल खोलने की तैयारी शुरू कर दी गई, जो अगले सप्ताह से राज्य के बीस हज़ार दो सौ छिहत्तर सरकारी व निजी स्कूल में कक्षा संचालन शुरू होने की संभावना है। बता दें इसमें तेरह हज़ार छः सौ साठ सरकारी विद्यालय है। राज्य में कक्षा छः से आठ में कुल बीस लाख चौवन हज़ार आठ सौ पैंसठ विद्यार्थी नामांकित हैं, जिनमें सिर्फ एक लाख पैंतीस हज़ार नौ सौ छिहत्तर बच्चे सरकारी विद्यालयों में नामांकित हैं।
शराब विक्रेता नहीं ले सकेंगे ज़्यादा कीमत। उत्पाद विभाग ने एमआरपी से ज़्यादा कीमत पर शराब बेचने पर कार्रवाई की बात कही है। बता दें, खुदरा दुकानदारों को निर्धारित मूल्य पर ही शराब की बिक्री करने को कहा गया है। इसके लिए बाकायदा दुकानदारों के बाहर विभाग द्वारा जारी विभिन्न ब्रांडों के शराब का रेट चार्ट लगाना होगा। ऐसा नहीं करने वाले दुकानदारों पर जुर्माना लगाया जाएगा। वहीं दो बार से ज़्यादा ऐसे करते पकड़े जाने पर दुकान का लाइसेंस निरस्त करने की कार्रवाई की जाएगी। रजरप्पा व बंसीधर में मंदिर खुले। झारखंड में मंदिर खोलने को लेकर मंदिर प्रबंधन समितियां सरकारी आदेश के इंतजार में है। वहीं रामगढ़ स्थित रजरप्पा व बंसीधर नगर स्थित श्री कृष्ण मंदिर के द्वार श्रद्धालुओं के लिए खोल दिए गए हैं। वहीं चतरा के इटखोरी स्थित भद्रकाली व रांची स्थित पहाड़ी बाबा मंदिर प्रबंधन समिति को अब सरकारी आदेश का इंतजार है। अधिकारियों का कहना है कि अब तक उनके पास सरकारी आदेश नहीं आया है। बता दें कि राज्य आपदा प्रबंधन की बैठक में 16 से धार्मिक स्थल खोलने का निर्णय लिया गया था। धनबाद जज हत्याकांड। धनबाद के जज उत्तम आनंद हत्याकांड मामले में गुरुवार को झारखंड हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत में सुनवाई हुई। अदालत ने सीबीआई की अब तक की जांच से नाराजगी जताई है। अदालत ने कहा है कि हमारे एक न्यायिक पदाधिकारी की दिन दहाड़े हत्या की गई है। कोर्ट यह स्पष्ट करना चाहती है कि उसे जल्द से जल्द इस मामले में परिणाम चाहिए, सिर्फ रिपोर्ट से काम नहीं चलेगा। अभी तक सीबीआई सिर्फ दो लोगों से आगे नहीं बढ़ पाई है। अदालत ने आशंका व्यक्त की है कि कहीं यह मामला मर्डर मिस्ट्री बनकर न रह जाए। जेपीएससी एग्जाम धनबाद के 102 केंद्रों पर। 19 सितंबर को होने वाली झारखंड लोक सेवा आयोग की परीक्षा को लेकर बुधवार को धनबाद उपायुक्त और वरीय आरक्षी अधीक्षक द्वारा संयुक्त रूप से न्यू टाउन हॉल में समीक्षा बैठक की गई। उपायुक्त संदीप सिंह ने कहा कि जिला प्रशासन की प्राथमिकता परीक्षा को शांतिपूर्वक और कदाचार मुक्त कराना है। इसके लिए त्रिस्तरीय सुरक्षा व्यवस्था की गई है। उन्होंने बताया कि जिले के 102 परीक्षा केंद्रों पर बत्तीस हज़ार एक सौ उन्नीस परीक्षार्थी भाग लेंगे। रैट माइनिंग सिखाकर मालामाल हो रहे तस्कर। पूर्वी सिंहभूम जिले के गोंडाबांधा में स्थित बेशकीमती पन्ने के भंडार पर देश विदेश के तस्करों की नज़र बरसों से है। बता दें, रुपए का लालच दिखा रत्नों के तस्कर स्थानीय ग्रामीणों से ही पन्ने का अवैध खनन करवाते हैं। बता दें, पत्थरों के बीच से पन्ना तलाशने के लिए तस्करों ने यहां के लोगों को रैट माइनिंग की ट्रेनिंग दी और यहां से अकूत संपत्ति ले जाकर मालामाल हो रहे हैं। बता दें, पन्ना की तस्करी में पिछले 10 सालों में अब तक 38 लोग जेल जा चुके हैं और लगभग 7 करोड़ का पन्ना जब्त हो चुका है। वर्ष 2008 में इस क्षेत्र में तस्करी का खेल शुरू हुआ।
उर्दू को बढ़ावा देकर झारखंड में इस्लामीकरण की तैयारी, रघुवर दास। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की ओर से भोजपुरी और मगही भाषा पर दिए गए बयान से उठा सियासी तूफान शांत होने का नाम नहीं ले रहा है। उन्होंने कहा था कि भोजपुरी और मगही से झारखंड का बिहारीकरण नहीं होने दिया जाएगा। बता दें, अब इस पर भाजपा ने पूछा है कि क्या राज्य सरकार उर्दू को बढ़ावा देकर राज्य का इस्लामीकरण करने की तैयारी कर रही है। इन दिनों पूरा झारखंड राज्य सरकार के विवादास्पद फैसलों के लिए चर्चा के केंद्र में है। कभी झारखंड विधानसभा में नमाज के लिए कक्ष आवंटित किया जाता है तो कभी हिंदी और संस्कृत को हटाकर उर्दू को द्वितीय भाषा का दर्जा दे दिया जाता है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.